नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल एस्ट्योलोजिकल गुरुजी में और हमसे जुनने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब कर सकते हैं और साथ में ही बिल आइकन को दबाए जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सकें दोस्तों अगर नहीं करते रात को सोते समय औरत के साथ ये गुपतिकां तो उम्र बर रोती रहोगे दोस्तों उससे पहले आईए जानते हैं अगर औरत के ये अंग बड़े हैं तो वो हैं बहुत भागे साली कौन से अंग आईए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों वीडियो सुरूर करने से पहले आप से रिक्विष्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक चरूर कीजिएगा दोस्तों को सेर कर देजिएगा और आपने अभी तक चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन शरूर दबाईएगा अब चलिए सुरू करते हैं आज का वीडियो दोस्तो भारतिय संस्कृति में महिलाओं को पुझ्जे माना गया है उन्हें सबसे उच्चे सम्मान प्राप्त है यही बज़ा है कि हमारे हां कन्याओं की पूझन की परंप्रा है दोस्तो गुरूर प्रणान और समुद्र शास्तर की बात करे तो इसमें महिलाओं के अंगों के भारे में विस्तार से बताया गया है दोस्तो हर महिला के अपनी एक खासियत होती है उनका कौन सा लक्षन, किस पुरुस के लिए बहतर या भागे बदलने वारा होगा इस सवाल का जवाब सामुद्रिक सास्तर में बताया गया है इसमें महिलाओं के बालों से लेकर पैरों और नाखुनों तक किस्ति को बताया गया है कि उनका क्या फल मिलता है इसमें महिलाओं के बड़े अंगों का भी अलग-अलग पल बताया गया है साइद यही वज़ा है कि हमारे घर के बुज़र्ग विवाह के लिए लड़की देखने जाते थे तो सारी इक सुन्दर्टा की बज़ए बालिया के सारी इक अंगों और लक्षनों पर अधिक गौर करते थे आईए अब हम आपको बताते हैं कि महिलाओं के कौन से अंग अगर बड़े हैं तो अब पती और परिफार के लिए भागे साली उनके भागे को बदलने वाले होता है और उनके विए बहुत ही शुब्य होता है तो आईए जानते हैं इसके बारे में दोस्तो नंबर एक है लंबी और बरे बाल दोस्तो सास्त्रों में वणित है कि लंबी बालों वाले महलाएं पदमती होती है अर्थात उच्च कोटी की होती है लंबे और रेस्मी बाल सुभता और सुन्दरे का प्रतीक है अगर आप भगवती देवी का कोई वे चित्रे या प्रतीमा देखेंगे तो पाएंगे कि उनके बाल लंबे होती है लंबे बालों वाली महलाएं पती के लिए भग्य साली साबित होती है दोस्तो नंबर दू है लंबी गर्दन सामुत्रिक साफ्त्र में लंबी गर्दन वाली महिलाओं को मंगलकारी मन अगया है जिन महिलाओं के गर्दन लंबी होती है वे एस्वरे सालनी होती है इनके पास सपुन बैबा होता है और इनके रहती पती को कभी भी पैसों की कमी नहीं होता सामुद्रिक साफ्त्र और भविश्य पुरान में लिखा गया है कि उची सुडॉल और बरे वक्षस्तल वाली महिला है स्वभागे सालनी होती है इनके सुडॉल वक्षस्तल धन संपती और एस्वरे के प्रतीक है दोस्तो प्राचीन देवी प्रतामाव में अब देख सकती है इस सिल्फ कारून है बरे वक्षस्तलों को सुभागे के रूप में प्रतुत किया है ऐसी महिला है पती के लिए एक तरह से तारनहार होती है इनकी संतानवी उपेक शक्रित ज्यादा बेहतर और सफल होती है नमबर चार है मांसल और पुष्ट जंगाई मांसल और पुष्ट जंगाई वी सौभग सिल होने का प्रतीक होता है हमुद्रिक सास्र के नो सार जिन महिलाओं की जंगाए पुष्ट और मांसल होती है तो वो औरहत बहुत ही भाकिसाली होती है इनकी कारण ही पती को मकान और वाहनादी काशों के बेता ढंक से प्राप्त होता है पतली और विक्रिश जंगाओं को सास्तुर में अच्छा नहीं माना गया है दोस्तों बरी आखो वाली महिलाएं बहुत ही सभा किसाली होती है वे विरुशी, विवेक्सी और बहुत ही समझदार होती है ये पूरे परिवार के लिए शुब होती है और विपती आने पर अपने सुजबूश से पूरे परिवार को समाल लेती है इनके रहते घर में कभी भी धन की कमी नहीं होता है दोस्तों नमबर 6 है लंबी नाख समान्ये से कुछ लंबी नाख वाली महिलाएं गंभीर और संथ सभाव की होती है ये हर विपत्ती का सामना करने में सक्षाम होती है इनके कारण पुरा परिवार सुरच्छित रहता है इसके अलावा समान्य सीर और समान्य अकार के कानवाली महिलाए परिवार के लिए बहुत ही अच्छी माने जाती है सामुद्रिक सास्तर में महिलाओं के हाथ और पैरों की अकार को विसे समहत्व दिया गया है समान्य अकार के चिकने पैरों वाली महिलाएं एक तरह से लक्ष्मी सौरूप होती है इनके पैरों की सबसी छोटी उंगली कुछ लंबी और भूमी को सपर्श करती हुई होता है ये महिलाएं बहुत ही सबाके साली और पती के लिए लक्ष्मी होती है इसी तरह हाथों की मध्यमाकार की उंगलियों और चिकनी हाथों वाली महिलाएं भी बहुत ही लगी सावित होती है अब दोस्तों आईए जानते हैं कि औरत के साथ रोज रात को कौन सा काम अवश्य करना चाहिए दोस्तों आचारे चानके जी के अनुसर रात को सोते समय औरत को अगर रोज प्यार करोगे तो आपका साधिसुदा जीवन स्वर्ग बन जाएगा और अगर नहीं करते तो आपका रिस्ता धीरे धीरे कमजोर होता चला जाएगा और आपका जीवन नर्ग बन जाएगा इसलिए दोस्तो रोज रात को सोते समय अपने पत्नी को प्यार करके ही सोना चाहिए और दोस्तो अगर सोते समय आप ये गुपत काम नहीं करोगे तो उम्र भर रोते रहोगे दोस्तो अगर आप ये गुपते काम करते हैं तो आपकी पत्नी आपके पैर्द होएगी और आपके तलवे चाटेगी तो दोस्तो ये थी आज के कुछ अन्मोल वचन जो हमने आपके साथ सेर किया दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होते वीडियो को लाइक करें और कॉमेंट बॉक्स में जैसे करें लिखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद दोस्तों